rinku singh को नेट प्रैक्टिस में मौका ही नहीं मिलता था और उन्हें ग्राउंड में सिर्फ बॉल उठाने के लिए रखा जाता था। ये बड़ा खुलासा किया है रविचंद्रन अश्विन ने। उन्होंने कहा कि जो rinku singh है वो एक तरीके से अभी इंडिया के लिए लेफ्ट हैंडेड धोनी बन चुके हैं, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने अफगानिस्तान के खिलाफ अपनी पारी खेली है वो बहुत ही ज़्यादा शानदार है। मैं उनकी तुलना धोनी से नहीं कर रहा हूं, मैं उनकी कामनेस की तुलना कर रहा हूं। यानी कि जिस समय पर भारत के चार विकेट गिर गए थे उस समय पर रोहित शर्मा और rinku singh दोनों ने मिलकर यहां पर जो अपनी पारी खेली और एक भारत को शानदार जीत दिलाई है, उसी के दम पर मैं कह रहा हूं कि ये आने वाले समय में लेफ्ट हैंडेड धोनी के नाम से जाने जाएंगे। रविचंद्रन अश्विन ने यह भी बताया कि जब वो केकेआर की टीम में थे उस समय पर उन्हें सिर्फ बेंच पर बिठाया जाता था और काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि केकेआर में उन्हें सिर्फ नेट प्रैक्टिस करने भी नहीं दी जाती थी, वो तो सिर्फ ग्राउंड में बॉल उठाने का काम करते थे। लेकिन आज देखिए rinku singh कहां पर पहुंच गए हैं और आने वाले समय में rinku singh जो है वो टीम इंडिया का मेन टीम में हिस्सा रहने वाले हैं। इसकी गारंटी यहाँ पर रविचंद्रन अश्विन खुद दे रहे हैं। तो आपका दोस्तों इसके बारे में क्या सोचना है कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा।